हेलो दोस्तों, तो आज मैं आपके लिए एक बहुत ही अच्छे टॉपिक पे वीडियो बना रहा हूँ दोस्तों, ठीक है। तो आपने देखा होगा कि आजकल बहुत सारे लोगों के पास bike, कार या फिर scooter होता ही होता है दोस्तों, ठीक है। और इन आ, कार, स्कूटर्स और जो bike होते हैं इनमें ब्लैक पार्ट या फिर हम उन्हें प्लास्टिक ट्रिम्स भी कहते हैं, वो बहुत सारे लगे होते हैं। कार में इंटीरियर में इंटीरियर में भी होता है जिसे हम dashboard बोलते हैं, और एक्सटीरियर में भी बहुत सारे ब्लैक पार्ट्स लगे होते हैं जिसपे पेंट नहीं हुआ होता है, ठीक है दोस्तों। और अगर हम देखेंगे सारे नॉन गियर स्कूटर्स तो हमारे एक्टिवा, जुपिटर, टीवीएस, एनटॉर्क, बाद में अपने सुजुकी एक्सेस, जो भी नॉन गियर स्कूटर्स आते हैं इनमें बहुत सारे ब्लैक पार्ट्स लगे होते हैं, ठीक है। और जैसे ही आप गाड़ी लेते हो साल डेढ़ डेढ़ साल के बाद अगर आप इसे प्रॉपरली मेंटेन ना करो दोस्तों, तो ये क्या होता है, ये फेड होने लगते हैं। फेड होने का मतलब क्या है, ये मतलब ये वाइट वाइट होने लगते हैं। और दोस्तों आप मेरी बात मानो, ये बहुत ही मतलब बहुत ही गंदे लगते हैं दोस्तों, तो ठीक है। आप उसके बाद अपना गाड़ी कितना भी धो लो, कितना भी आप उसे उसके पेंट्स को पॉलिश कर लो, लेकिन जब तक आप उसका ये ब्लैक ट्रिम या फिर ब्लैक जो बॉडी पैनल्स होते हैं उसे जब तक आप मतलब रिस्टोर नहीं करते वो बहुत ही मतलब बहुत ही गंदा लगता है दोस्तों। तो आज मैं आपके लिए इसका सोल्यूशन लाया हूँ दोस्तों, ठीक है। आज मैं जो प्रोडक्ट आपके लिए लाया हूँ वो प्रोडक्ट मैं पिछले पाँच साल से यूज़ कर रहा हूँ दोस्तों, और इसका रिजल्ट बहुत ही ऑसम है, ठीक है दोस्तों। मैं इसे अपने कार पे, अपने एक्टिवा पे और अपने पैशन एक्सप्रो पे भी यूज़ करता हूँ, और इसके पहले मेरे पास हीरो होंडा पैशन प्रो था, उस पर भी यूज़ करता था। आप हर किसी ब्लैक पार्ट या फिर ब्लैक ट्रिम जिस पे पेंट ना हुआ हो उस पर आप इसे यूज़ कर सकते हो, और ये उसे बहुत अच्छी तरीके से। तो दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले आपका बहुत ही शुक्रिया, क्योंकि आपने मेरे पिछले वीडियोस पे बहुत ही अच्छा प्यार दिखाया दोस्तों, और उम्मीद करता हूँ आप ये प्यार जारी रखेंगे, ठीक है दोस्तों। तो चलिए अब मेरे एक्टिवा के पास चलते हैं और मैं आपको इसका तो दोस्तों ये है मेरे एक्टिवा, और इसका जो साइड ट्रिम है, प्लास्टिक पार्ट है, उसका आप कंडीशन देख सकते हो। जो मेरी एक्टिवा है दोस्तों, ये ऑलमोस्ट अभी छः साल पुरानी एक्टिवा है दोस्तों, ठीक है। और इसके हिसाब से फिर भी ये इसका कंडीशन बहुत ही अच्छा है, क्योंकि मैं इसे properly time to time maintain करता हूँ दोस्तों। और जो ये dashboard polish है दोस्तों, उसे आप अपने टायर के साइड वॉल पे भी यूज़ कर सकते हो, ठीक है। तो जो हमारे मीटर कंसोल है एक्टिवा का, उसका जो आजू बाजू में जो प्लास्टिक ट्रिम्स है, जो पैनल्स है, उसका कंडीशन आप देख सकते हो, बहुत ही मतलब ये फेड हो चुका है, क्योंकि मेरे ख्याल से पिछले तीन चार महीने से मैंने इस पर पॉलिश अप्लाई नहीं किया था, क्योंकि टाइम नहीं मिल पा रहा था। तो आज मुझे टाइम मिला है, तो उसके लिए मैं इसके ऊपर सोचा कि मैं एक वीडियो बना के भी आपको दिखा दूँ कि हम कैसे इसे प्रॉपरली मेंटेन कर सकते हैं। तो वीडियो थोड़ा सा लंबा होने वाला है दोस्तों, लेकिन फिर भी आप वीडियो स्किप मत करना, क्योंकि मुझे आपको पूरा प्रोसेस इन डिटेल दिखाना है, ठीक है। आप नीचे का पार्ट देख सकते हो यहाँ पे दोस्तों, ये बहुत ही फेड हो चुका है, ये बहुत ही मतलब वाइट वाइटिश हो चुका है, जो बहुत ही मतलब बहुत ही गंदा लगता है हमारे गाड़ी के ऊपर। हम अपना गाड़ी कितना भी धो लें, अगर ये पार्ट जो प्लास्टिक पार्ट्स होते हैं, अगर इसे हम रिस्टोर ना करें तो गाड़ी ऐसी लगती है कि बहुत पुरानी हो चुकी है गाड़ी। तो उसके बाद आप जहाँ पे अपना छोटा मोटा लगेज लटकाते हैं वहाँ का देख सकते हो, वहाँ पे भी पूरा मतलब ये वाइट वाइट हो चुका है, जिसे हमें प्रॉपरली आज रिस्टोर करना है, ठीक है। तो चलिए मैं आपको साइलेंसर के पास दिखाता हूँ। तो यहाँ का प्लास्टिक पार्ट भी आप देख सकते हो, यहाँ पे भी मतलब ये बहुत ज़्यादा फेड हो चुका है। तो आज हम देखेंगे कि हमारा जो dashboard polish है वो इसे रिस्टोर कर पाता है कि नहीं कर पाता है। तो ये मोमेंट ऑफ ट्रूथ होने वाला है। तो ये वीडियो आप पूरा देखना और स्किप मत करना दोस्तों। तो आप इसे साइलेंसर के ऊपर भी अप्लाई कर सकते हो, ये उसके ऊपर भी बहुत अच्छे तरीके से रिजल्ट दिखाता है। और यहाँ पे भी इस सारे पार्ट्स पे भी जो प्लास्टिक पार्ट्स है जिसपे पेंट नहीं हुआ होता है, वहाँ पे भी आप इसे ईजिली अप्लाई कर सकते हो। और अभी आप इसका पीछे का जो फेंडर होता है वो भी देख सकते हो, बहुत ही मतलब बहुत ही फेड हो चुका है। तो ये dashboard polish इसे रिस्टोर कर पाता है कि नहीं, ये भी आज हम देखने वाले हैं, ठीक है दोस्तों। तो इस dashboard polish को हम ऑलमोस्ट हर प्लास्टिक पार्ट पे यूज़ कर सकते हो। हम इसे एयर फिल्टर बॉक्स होता है उस पर भी यूज़ करने वाले हैं, और यहाँ पे जो पार्ट है हम यहाँ पे भी इसे यूज़ कर लें। तो आज ये प्रोडक्ट आपके लिए है या नहीं आप खुद डिसाइड कर लेना इस वीडियो को पूरा देखने के बाद, ठीक है। आप ये सब देख सकते हो, यहाँ पे बहुत ही ज़्यादा ये फेड हो चुका है। तो जो प्रोडक्ट हम आज यूज़ करने वाले हैं वो है मोटोमैक्स का dashboard polish दोस्तों, ठीक है। आपको ध्यान से इसका पैकेजिंग देख लेना है। और ये मैन्युफैक्चर्ड मैन्युफैक्चर्ड है बाय पीडीलाइट इंडस्ट्रीज़ लिमिटेड। इसके कॉपीज़ मार्केट में बहुत सारे हैं दोस्तों, लेकिन आपको डुप्लीकेट नहीं, नहीं लेना है, आपको मैन्युफैक्चरर ज़रूर देख लेना है दोस्तों, ठीक है। आप देख सकते हो, मैं प्रॉपरली आपको dashboard polish आपको दिखा देता हूँ तो आपकी कोई कन्फ्यूजन ना रहे आपको, ठीक है दोस्तों। आप प्रॉपरली देख सकते हो यहाँ पे इसका आउटलुक कैसा है। तो इस बॉक्स के साथ आपको एक स्पॉन्ज भी दिया जाता है जो थोड़ा सा छोटा होता है, तो इसीलिए मैंने सेपरेटली एक स्पॉन्ज लिया है जो थोड़ा सा स्टडी है। तो क्या करना है आपको, आपको इस स्पॉन्ज पे थोड़ा सा जो अपना dashboard polish है उसे पोर कर लेना है, ले लेना है, और आसानी से आप इसे अपने हाथ में लेके इसे जो अपना पूरा जो dashboard है वहाँ पे अप्लाई करना है। तो आप इसे सर्कुलर मोशन में आप चाहिए वैसे इसे अप्लाई कर सकते हो, उसमें कोई मतलब ऐसा डायरेक्शन की ज़रूरत नहीं है, लेकिन आपको ये ध्यान रखना है कि पूरे पार्ट पे ये प्रॉपरली अप्लाई हो जाए, ठीक है दोस्तों। आप देख सकते हो मैं कैसे इसे अप्लाई कर रहा हूँ, और आपको डायरेक्टली फर्स्ट नोटिस पे आप विजिबल डिफरेंस देख सकते हो दोस्तों। जहाँ पे मैंने ये पॉलिश अप्लाई किया है वहाँ पे देखो दोस्तों, ये almost back to showroom condition हो गया दोस्तों। इतना पुराना, छः साल पुराना dashboard almost back to new condition हो गया दोस्तों। आप यहाँ पे देख सकते हो और यहाँ पे देख सकते हो दोस्तों। तो इसी तरीके से आपको क्या करना है, इसी तरीके से आपको हर जगह पे इस dashboard polish को लगा लेना है। लेकिन मैं आपको थोड़े से शॉर्ट्स दिखाने वाला हूँ यहाँ पे, ताकि आप खुद जज कर पाए कि ये प्रोडक्ट आपके लिए सही है या नहीं। आप देख सकते हो डिफरेंस दोस्तों, जहाँ पे मैंने अप्लाई किया है dashboard polish, वहाँ का देखो almost back to showroom condition हो गया दोस्तों। तो आपको इसी तरीके से पूरे गाड़ी में अप्लाई करना है। आप देख सकते हो कितने थॉरली ईजिली स्पॉन्ज से मैं इसे अप्लाई कर रहा हूँ अपने गाड़ी पे।
आराम से ऐसे आपको अप्लाई करके लेना है। तो देखते हैं कि ये dashboard polish इस प्लास्टिक पार्ट को रिस्टोर कर पाता है या फिर नहीं कर पाता है, क्योंकि आप देख सकते हैं ये ज़्यादा ही फेड हो चुका है, ज़्यादा ही वाइट हो चुका है। तो मोमेंट ऑफ ट्रूथ दोस्तों, आप देख सकते हो कितनी आसानी से, कितनी बहुत ही बहुत ही ज़्यादा आसानी से इसने इस प्लास्टिक पार्ट को भी रिस्टोर कर दिया है। तो आप इसका मतलब आप सिंपली लगा सकते हो कि ये हर faded हर faded plastic part को, प्लास्टिक ट्रिम को आसानी से रिस्टोर कर लेगा दोस्तों। फिर भी मैं आपको और थोड़े शॉर्ट्स दिखाने वाला हूँ जहाँ पे प्लास्टिक, मेरे एक्टिवा के प्लास्टिक पार्ट बहुत ही ज़्यादा फेड हो चुके हैं। ये उसे रिस्टोर कर पाता है या फिर नहीं कर पाता है हम देखेंगे दोस्तों। लेकिन अभी तक मुझे इसका परफॉर्मेंस बहुत ही अच्छा लगा और मैं उम्मीद करता हूँ इस dashboard polish का परफॉर्मेंस आपको भी अच्छा लग रहा होगा दोस्तों। आप ज़रूर इस dashboard polish को यूज़ करना और यूज़ करने के बाद आपको ये dashboard polish कैसा लगा आप मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना दोस्तों। उम्मीद करता हूँ मैं आपके लिए बहुत ही अच्छे कंटेंट पे वीडियो बना रहा हूँ। आप देख सकते हो इस पार्ट पे हम देखेंगे, मुझे लगता है कि इस पार्ट को भी ये बहुत ही आसानी से रिस्टोर कर लेगा दोस्तों। आप देख सकते हो कितने आसानी से, बहुत ही ईजीली ये इस पार्ट को भी आराम से रिस्टोर कर दिया इस दोस्तों इसने। सब कुछ आपके सामने है दोस्तों। तो हम चलते हैं साइलेंसर के पास, ठीक है। साइलेंसर के पास ये वाला पार्ट भी बहुत ही ज़्यादा फेड हो चुका है। देखिए मतलब इतनी आसानी से इसने इसे रिस्टोर कर लिया कि मतलब कुछ हुआ ही नहीं था। आप डिफरेंस नोट कर सकते हो, यहाँ पे प्रॉपरली विजिबल डिफरेंस है दोस्तों। यहाँ पे ऊपर जहाँ पे मैंने अपना dashboard polish लगाया है वहाँ पे आप देख सकते हो और यहाँ पे नीचे आप देख सकते हो, मतलब ज़मीन आसमान का फ़र्क है इस पर। आराम से मतलब इसने बहुत ही आराम से इसे रिस्टोर कर लिया है। तो चलिए और एक टेस्टिंग करते हैं हम। हम यहाँ पे देखते हैं कि यहाँ पे इसका रिजल्ट आउटकम क्या आता है। आप देख सकते हो मतलब इसे भी इसने ऐसे रिस्टोर कर लिया कि इस पर जैसे कुछ हुआ ही नहीं था, मतलब almost back to showroom condition हो गया। देख सकते हो डिफरेंस देख सकते हो दोस्तों आप। आप जहाँ पे dashboard polish लगा है वहाँ पे देखो और जहाँ पे नहीं लगा है वहाँ पे देखो। तो इसी तरह मैं पूरे गाड़ी पे dashboard polish लगा लेता हूँ और मैं आपको इसका आउटकम दिखाता हूँ। लेकिन उससे पहले आप यहाँ पे भी एक बार चेक कर लेना, क्योंकि यहाँ पे भी प्लास्टिक कुछ ज़्यादा ही फेड हो चुका है। तो आप देख सकते हो मैं यहाँ पे अप्लाई कर रहा हूँ dashboard polish और इसे भी इसने बहुत ही ज़्यादा आसानी से रिस्टोर कर लिया दोस्तों। मतलब देख सकते हो कितना भी ओल्ड आपका प्लास्टिक पार्ट आपके गाड़ी पे लगा हुआ हो, कितना भी फेडेड हो चुका हो, आप उसे बहुत ही आसानी से घर बैठे बस एक सौ रुपये, एक सौ बीस, एक सौ तीस रुपया खर्च करे कैसे रिस्टोर कर सकते हैं और ये आपको गाड़ी को एक नेक्स्ट लेवल का लुक देने वाला है। तो दोस्तों जैसे ही आप अपने गाड़ी के प्लास्टिक टिम्स पे इस dashboard polish को लगा लो तो उसके बाद आपको क्या करना है, उसके बाद आपको 10 से 15 मिनट रुकना है और एक कपड़े से जो एक्सेस पॉलिश यहाँ पे वहाँ पे लगा होगा उसे आपको क्लीन कर लेना है दोस्तों। तो आउटकम आपके सामने है, आप देख सकते हो इसने मेरे छः साल पुराने एक्टिवा के dashboard को इतनी अच्छी तरीके से रिस्टोर किया है। जैसे कि ये लग रहा है कि अब भी अभी शोरूम से गाड़ी बाहर आया है दोस्तों। ठीक है दोस्तों, मुझे तो इसका आउटकम बहुत ही अच्छा लगा दोस्तों। आपको कैसा लगा आप नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बोलना। तो कुछ अच्छे फीचर इस dashboard polish के ये है कि ये ऑल वेदर प्रूफ है दोस्तों। आप इसे बारिश में, धूप में, धूल मिट्टी में, ठंडी में कभी भी यूज़ कर सकते हो दोस्तों। और ये वाटर रिपेलेंट है दोस्तों, ठीक है। और आप पूछोगे कि मुझे अपने गाड़ी पे इसे कितने इंटरवल में यूज़ करना है, तो मैं बोलूँगा आप इसे दो महीने के इंटरवल में आप इसे यूज़ कर सकते हो, तो आपके गाड़ी के dashboard या फिर प्लास्टिक ट्रिम्स फेड नहीं होंगे, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ मैं आपके लिए अच्छे कंटेंट पे वीडियो बना रहा हूँ। तो दोस्तों अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो इस वीडियो को लाइक करना, और इस वीडियो का लाइक टारगेट है दोस्तों 50, आपको 50 लाइक इस वीडियो पर लाने हैं। और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करना दोस्तों, और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलना। मैं आपके लिए ऐसे क्वालिटी वीडियो लाता रहूँ। Stay tuned for my next video.